आखिरकार उस लोकेशन का पता चल ही गया जहाँ पर चीन ने अपना झंडा फहराया था और ये झंडा फहराने की जगह भारत के अंदर बड़ा मुद्दा बन चुकी है। तो इस लोकेशन को चाइना ने Galwan बताया और भारत के अंदर ये फैल गया कि उसी लोकेशन के ऊपर चाइना दोबारा आ गया है जहाँ से उसको खदेड़ा था। ग्लोबल टाइम्स ने इस वीडियो को ट्वीट किया और उसके बाद में भारत में विपक्षी पार्टियों ने हाथों हाथ इसको ले लिया। राहुल गांधी ने ट्वीट किया और रणदीप सुरजेवाला ने उनकी तरफ से क्या कहा वो सुनिए।
How dare China raise its flag over Galwan Valley?
Galwan के अंदर एक श्योक नदी आती है और इसी के अंदर Galwan नदी आकर मिल जाती है। पिछले साल इस जगह पर जहाँ पर एक घुमाव सा है वहाँ पर क्लैश हुए थे इंडिया और चाइना के बीच में। तो Galwan वैली काफी बड़ी है, चाइना ने 1962 से उसको ऑक्यूपाई कर रखा है, मगर हाल ही के अंदर जो प्रॉब्लम हुई थी वो पेट्रोलिंग पॉइंट 14 पर हुई थी। चाइना के अनुसार पूरा का पूरा Galwan एरिया उनका है, मगर हाल ही के अंदर भारत ने चाइना को काफी पीछे तक खदेड़ दिया और यहाँ पर जो एस्टेब्लिशमेंट थे उनको उखाड़ फेंका। हमारा मकसद इतना है कि क्या चाइना उस जगह पर दोबारा से आकर अपना झंडा फहरा रहा है या नहीं, उस वीडियो के अंदर इसका सबूत मिल जाएँगे। और हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो घुमाव है यहाँ पर क्या चाइना दोबारा आ गया है या फिर इसके पीछे, क्योंकि ये जो जगह है इसको एलएसी माना जाता है। पिछले साल चाइना एक से दो किलोमीटर पीछे हट गया था इस जगह से जहाँ पर भारत को आपत्ति थी, मगर चाइना ये कह रहा था कि भारत हमारे एरिया में घुसा है। और यह भी ध्यान रख लीजिए कि पेट्रोलिंग पॉइंट 14 का ही पूरा का पूरा मसला था। तो ग्लोबल टाइम्स ने जो वीडियो ट्वीट किया उसके अंदर एक बहुत बड़ा सबूत सामने आता है। ये जो वीडियो पोस्ट किया गया है इसके अंदर देखा जा सकता है कि चाइनीज में यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है और बताया जाता है कि ये Galwan वैली का है। उसी के साथ में एक और रिपोर्टर एक और वीडियो को ट्वीट कर देता है और यहाँ पर भी लिखा हुआ है चाइनीज स्टेट एफिलिएटेड मीडिया, मतलब ये आधिकारिक वीडियो ही है। तो देख सकते हैं कि ये दोनों के दोनों स्क्रीनशॉट्स को हम आसपास लगा के देख सकते हैं कि ये जितने भी लेटर्स हैं ये मैच कर रहे हैं, एग्जैक्टली उसी तरीके से मैच कर रहे हैं। एक और चीज देखी जा सकती है कि सूरज यहाँ से निकल रहा है, यानी कि शेडो इस तरफ पड़ेगी और यहाँ पर ही शेडो पड़ रही है। ये जो यहाँ पर रॉक्स के जो पैटर्न्स हैं ये इसी रॉक के पैटर्न से बिल्कुल मैच कर रहे हैं, यानी कि ये बात बिल्कुल फाइनल है, ये दोनों वीडियो एक ही जगह के हैं। अब देखना यह है कि क्या इसके अंदर कोई सबूत मिल जाएगा जिससे हमें पता पड़ जाएगा कि ये पोजीशन पेट्रोलिंग पॉइंट 14 है या नहीं। तो देखिए इस वीडियो के अंदर एक और स्क्रीन है और इसके अंदर एक पुल दिखाई देता है और ये जो पुल है अगर हम ढूंढ पाए तो हमें पता पड़ जाएगा कि ये कौन सी लोकेशन का पुल है। तो ये देखिए हम उस जगह को खोजने की कोशिश करते हैं Galwan वैली के अंदर और हम पहुँच जाते हैं उस जगह पर जहाँ पर पिछले साल क्लैशेस हुए थे। तो ये जो नदी जा रही है ये श्योक रिवर है और Galwan रिवर इसके अंदर आकर यहाँ मिल रही है। साथ ही के अंदर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर इंडिया की तरफ से कुछ मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट भी हैं, ये इंडिया की तरफ के हैं। और पिछले साल हुआ ये था कि यहाँ से आगे जाने के बाद में ये देखिए एक और एस्टेब्लिशमेंट आपको दिखाई दे जाएगा और ये भी भारत की तरफ से एस्टेब्लिशमेंट्स किए गए हैं। तो ये देखिए ये वो जगह है और ये सारे के सारे इंडियन एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, अलग-अलग जगह दिखाई देते हैं।
ये जो बड़ी जगह है यहां पर पिछले साल क्लैश हुए थे, जिसके बाद चाइना को पीछे जाना पड़ा था। तो ये जो फ्लैश पॉइंट है इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं, थोड़ा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं और यहां से हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, थोड़ा जूम भी कर लेते हैं साथ साथ के अंदर। और जब आगे बढ़ते हैं चाइना की तरफ यानी कि एलएसी की तरफ, तो हमें यहां पर वो दिखाई दे जाता है जिसको हम देख रहे थे, यानी कि पुल। तो ये वो पुल है जो कि वीडियो के अंदर दिखाई दे रहा था, साइड के अंदर कुछ और एस्टेब्लिशमेंट्स भी दिखाई दे रहे हैं और ये विद इन एलएसी है काफी अंदर तक। ये वो पॉइंट है जहां पर वीडियो शूट हुआ है, ये वो पॉइंट है जहां पर क्लैश हुए थे और यहां पर आप देख सकते हैं भारत के एस्टेब्लिशमेंट्स मौजूद हैं। अब देखिए, बहुत ही अजीब सी बात है कि चाइना ने कहा कि हम Galwan वैली के अंदर झंडारोहण कर रहे हैं और ये एरिया उन्होंने उन्नीस सौ बासठ के अंदर कैप्चर किया था, मगर कांग्रेस पार्टी ने हाय तौबा मचाई और बोला कि Galwan के अंदर चीन दोबारा से घुस आया है, जिसके रिस्पॉन्स में इंडियन आर्मी को ये वाली फोटो अपनी ट्वीट करनी पड़ी। और ये वाली फोटो बिल्कुल ताजा है, Galwan की है। इंडियन आर्मी ने Galwan के अंदर अपनी पोस्ट नहीं छोड़ी है। इलेक्शन का माहौल है, जीतने के लिए एक दूसरे के ऊपर लांछन लगाने पॉलिटिकल पार्टीज का हक है, मगर जब भारत की बात आती है तो मिलकर रहना चाहिए, देश को कमजोर नहीं करना चाहिए। इस जगह को 1962 में नेहरू जी के समय चाइना ने ऑक्यूपाई कर लिया था और Nehru ji United Nation Security Council भी नहीं गए थे, पता नहीं क्यों। आप क्या सोचते हैं इस बारे में बताइएगा जरूर। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।